हेलो फ्रेंड्स, आइए अब हम यहाँ पर इस ट्यूटोरियल में मैक्सिमम कंपनी डिस्काउंट के बारे में जानते हैं, जिसके लिए आप यहाँ पर मास्टर्स में जाएँगे, then rate and discount master. आप देखेंगे आपको यहाँ पर ऑप्शन मिलता है maximum company discount. Maximum company discount का मतलब यहाँ पर यह है कि अगर आप यहाँ से किसी भी कंपनी के लिए अगर मैक्सिमम डिस्काउंट को स्पेसिफाई कर देते हैं और उसके बाद जब आप इनवॉइस क्रिएट करते हैं तो फिर आप वहाँ पर उस इनवॉइस में मैक्सिमम डिस्काउंट से ज़्यादा का डिस्काउंट रेज नहीं कर सकते हैं। आइए देखते हैं। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं ये हमें मैक्सिमम डिस्काउंट्स के विंडो डिस्प्ले करता है। साथ ही आप यहाँ पर देख सकते हैं लेफ्ट हैंड साइड में ये हमें वो कंपनीज डिस्प्ले करता है जिन कंपनीज के साथ हम डील करते हैं। आप यहाँ पर बेसिकली ये स्पेसिफाई कर सकते हैं कि आप किसी भी पर्टिकुलर कंपनी के रिटेलर्स को, स्टॉकिस्ट को, डिस्ट्रीब्यूटर्स को और अदर्स को कितना मैक्सिमम डिस्काउंट स्पेसिफाई करना चाहते हैं। लाइक हम यहाँ पर ग्लैक्सो इंडिया लिमिटेड के रिटेलर्स को 5% का मैक्सिमम डिस्काउंट देना चाहते हैं, स्टॉकिस्ट को हम यहाँ पर मैक्सिमम 4% का डिस्काउंट देना चाहते हैं और डिस्ट्रीब्यूटर्स को 2% का, और इसी तरह हम यहाँ पर अदर्स को मैक्सिमम 3% का डिस्काउंट देना चाहते हैं। तो इस तरह से आप कंपनी के रिटेलर, स्टॉकिस्ट, डिस्ट्रीब्यूटर और अदर्स के लिए मैक्सिमम डिस्काउंट को स्पेसिफाई कर सकते हैं। अगर आपने यहाँ पर मैक्सिमम डिस्काउंट स्पेसिफाई कर दिया है और उसके बाद अगर कोई भी ऑपरेटर या यूज़र बिलिंग के टाइम पर अगर इन्हें मैक्सिमम डिस्काउंट से ज़्यादा डिस्काउंट देता है तो वो नहीं कर पाएगा। Thank you.